स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Massab ki Pathshala में। इस वीडियो में हम देखेंगे जो महीनों से आपके बच्चे बीओ को भेजे गए छात्र में दिख रहे हैं, उनका कब आएगा पैसा, कौन से बच्चे सर्वर पर पहुँचे हैं, कौन से अभी शेष हैं, एडिट टू बैच का क्या मतलब है, फॉरवर्डेड बाय बीएसए का क्या मतलब है, सस्पेक्टेड न्यू स्टूडेंट का क्या मतलब है, और अगर उनका पेमेंट हो गया है तो किस अकाउंट में पेमेंट हुआ है, ये सब कुछ देखेंगे।
देखिए, सबसे पहले आप जब prerna UP dot in लिखेंगे अपने गूगल क्रोम ब्राउज़र में तो इस टाइप से आएगा, लॉगिन और पासवर्ड पूछेगा, लेकिन आपको लॉगिन पासवर्ड नहीं करना है। ऊपर आपको दिखेगा, जब आप मोबाइल में लॉगिन कर रहे होंगे तो मोबाइल में आपको थ्री लाइंस दिखेंगी। तो जब थ्री लाइंस पे क्लिक करेंगे तो आपको ये टीचर लॉगिन दिखेगा। इस टीचर लॉगिन पे आपको जाना है। इस टीचर लॉगिन पे जाने के बाद में ये जो बॉक्स आ रहा है लॉगिन फॉर बैंक अपलोड, इस पर टिक करना है और यहाँ पे अपना एमडीएम का नंबर डालना है और फिर उसको वेरीफाई करना है। फिर आपके पास में ओटीपी आएगा। देखिए यहाँ पे ओके ओके करते जाना है आपको।
तो इस तरीके से लॉगिन होगा। तो ऊपर जो टॉप पे थ्री डॉट्स बने हुए हैं राइट साइड में, उस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपको ये सारे ऑप्शन दिखेंगे। उसमें देखिए आपको ये डेस्कटॉप साइट दिख रहा है, नीचे जो डेस्कटॉप साइट दिख रहा है, बॉक्स बना हुआ है, इस बॉक्स पे आपको टिक करना है, जिससे कि मोबाइल का डेस्कटॉप वर्जन आ जाएगा। यहाँ पर डेस्कटॉप वर्जन आ रहा है। ये लेफ्ट साइड में आपको सारे ऑप्शन दिख रहे हैं। इन ऑप्शन में से आपको किस ऑप्शन पे जाना है, किस पे आपको DBT का कार्य दिखेगा।
DBT students current stage analytics, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद में आपको अपने विद्यालय के सारे बच्चे दिखेंगे। अब देखिए इसमें क्या-क्या चीज़ दिख रही है वो हम आपसे डिस्कस करते हैं। जैसे पहला बच्चा है, इस पे यहाँ पे पेमेंट स्टेटस में पेमेंट सक्सेस दिख रहा है, पेमेंट अकाउंट नंबर दिख रहा है और कौन सी बैंक का है ये दिख रहा है आपको। दूसरे में भी यही है। अब तीसरे में देखते हैं, ये बच्चे में क्या लिख रहा है, वेरीफाइड है, verified and forwarded by BSA. तो बीएसए द्वारा ये फॉरवर्डेड कर दिया गया है बच्चा, तो इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है। अब देखिए और दूसरे क्या-क्या हो सकता है, edit to batch. Edit to batch का मतलब होता है कि इसका भी बैच बनना है। बैच बनने के बाद में ये पीएफएमएस पोर्टल पर चढ़ाया जाएगा, उसके बाद में ये सीडेड या अनसीडेड में आएगा। तो इसमें आपको कुछ नहीं करना है, इसमें अभी आपको वेट करना है थोड़ा।
इसके बाद देखिए ये सारे पेमेंट सक्सेस हैं, पेमेंट सक्सेस, जो भी पेमेंट सक्सेस होगा उसमें आपको आगे वो डिटेल दिख रहा होगा। देखिए ये भी एडिट टू बैच है, इसमें भी आपको अभी वेट करना है। यहाँ पे देखिए सस्पेक्टेड स्टूडेंट, और अभी आपने इसको क्लियर नहीं किया है तो इस बच्चे को आपको क्लियर करना है। अगर डेट ऑफ बर्थ में गड़बड़ी है तो इसकी डेट ऑफ बर्थ सही करनी है और इस बच्चे को आपको क्लियर करना है। देखिए verified and forwarded by B S A, इसमें कुछ नहीं करना है। ये एडिट टू बैच है, इसमें भी आपको कुछ नहीं करना है। Verified and forwarded by B S A, तो इस टाइप से आपको ये स्टेटस दिखेंगे। देखिए ये दूसरा भी है सस्पेक्टेड स्टूडेंट्स, तो ये भी सस्पेक्टेड स्टूडेंट्स में, तो सस्पेक्टेड स्टूडेंट्स अभी क्लियर नहीं हुए होंगे तो आपका वो क्लियर हो जाएंगे। सस्पेक्टेड स्टूडेंट्स पे आप एक्सेप्ट, ड्रॉप आउट या फिर करेक्शन करके आगे फॉरवर्ड करेंगे। जब आप करेक्शन करते हैं तो उसके साथ साथ आपको बीआरसी से भी उसको करेक्ट कराना होगा, उसका डेट ऑफ बर्थ है जो भी चीज़ करेक्ट कर रहे हैं, अन्यथा की स्थिति में जो सस्पेक्टेड बच्चा है वो क्लियर नहीं होगा और आपका वो पेमेंट नहीं आएगा।
आपके पास में एक ऑप्शन और आएगा न्यू स्टूडेंट, इसका मतलब आपने उसमें डिटेल नहीं भरा है, तो उसमें आपको गार्जियन का आधार वेरीफाई कराना है।
देखिए अगर आपके बच्चों में संख्या की कहीं पे भी गड़बड़ी आ रही है तो आपको परेशान नहीं होना है। ऐप में प्रॉब्लम हो सकती है, ऐप में कभी-कभी क्या सर्वर पर डेटा नहीं जाता है, तो आपको ऐप में नहीं देखना है, यहाँ पर पोर्टल पर देखना है प्रेरणा यूपी डॉट इन पे। यहाँ पे जो भी स्टेटस है उसी के अनुसार आपको कार्य करना है। I hope कि आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अगर आपका कोई कन्फ्यूजन अब भी है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching.